दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे पल्स रेट क्या है, पल्स रेट कितना होना चाहिए, पल्स रेट अगर बढ़ता है तो क्या कारण है, कौन सी कौन सी ऐसी दवाइयाँ होती हैं, कौन सी कौन सी ऐसी एलोपैथिक दवाइयाँ हैं जिनके कारण, जिनके सेवन से हमारा जो पल्स रेट होता है वो बढ़ सकता है। अगर आप किसी प्रकार की दवाई, ऐसी दवाई ले रहे हैं जो आपको नहीं पता है जिससे पल्स रेट बढ़ सकता है, तो आज इस वीडियो में आप जरूर समझिएगा। काफ़ी सारी ऐसी दवाइयाँ हैं जो थायराइड की दवाई हैं, या फिर काफ़ी ऐसी दवाइयाँ हैं जो लंग्स की दवाइयाँ हैं, या फिर काफ़ी सारी ऐसी दवाइयाँ हैं जो अलग अलग प्रकार की बीमारियों में उपयोग की जाती हैं, उसके कारण भी आपका जो पल्स रेट होता है वो बढ़ सकता है। तो सबसे पहले हम समझेंगे पल्स रेट हमारा होता क्या है। जब हमारा हार्ट ब्लड को पंप करता है, यानी कि हार्ट से जब ब्लड बाहर निकलता है आर्टरीज में, तो ये आर्टरीज में एक प्रेशर डेवलप होता है और ये प्रेशर हमें यहाँ पर फील होता है। तो पल्स को हम अलग-अलग जगह पर हम इसे चेक कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके से हम इसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे लेते हैं रेडियल आर्टरी में। रेडियल आर्टरी हमारी यहाँ से एक ब्रांच होती है जो कि आपका आगे उंगलियों में भी ब्लड की सप्लाई करती है। तो यहाँ पर जब हमारा पल्स प्रेशर हमें फील होता है तो इसे हम कहते हैं पल्स। ठीक है, अब पल्स कितनी होनी चाहिए या फिर पल्स क्यों बढ़ती है? पल्स बढ़ने के कई सारे रीजंस हो सकते हैं, फिजियोलॉजिकल और इसके अलावा पैथोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल यानी कि हमारे शरीर में किसी भी प्रकार की बीमारी नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा जो पल्स रेट है वो बढ़ रहा है। बढ़ी हुई पल्स को हम कहते हैं टेकिकार्डिया, यानी कि अगर किसी मरीज को पल्स रेट बढ़ा हुआ है तो उसको हम मेडिकल लैंग्वेज में वर्ड जो यूज करेंगे उसे हम कहते हैं टेकिकार्डिया। अब अगर किसी को फिजियोलॉजिकल वेरिएशंस हैं या फिजियोलॉजिकल कारणों की वजह से पल्स रेट बढ़ता है तो उसमें आपका बच्चे हैं, जैसे कि इन्फेंट्स हैं, छोटे-छोटे बच्चे जो होते हैं, या जो चिल्ड्रंस होते हैं 10-12 साल के, 10 साल से नीचे के, 5 साल के, 6 साल के, 7 साल के, या फिर जो 1 साल के हैं या उससे भी कम के बच्चे हैं, तो उनमें फिजियोलॉजिकली बिना बीमारी के ही पल्स, पल्स रेट जो होती है वो थोड़ी सी बढ़ी हुई देखने को मिल सकती है। इसके अलावा जो इमोशंस हैं या जिनके इमोशनल कंडीशंस है या फिर स्ट्रेस ले रहे हैं, एंजाइटी ले रहे हैं, ऐसी कंडीशन में भी उनका जो पल्स रेट होता है वो बढ़ सकता है। या फिर कई ऐसे लोग आपने देखे होंगे जो एक्सरसाइज करके आते हैं या जो दौड़ के आते हैं तो उनमें कुछ देर के लिए पल्स रेट जो होता है वो बढ़ जाता है। तो ये होते हैं फिजियोलॉजिकल वेरिएशंस, फिजियोलॉजिकल कारण, जिसमें आपको किसी भी प्रकार की घबराने की जरूरत नहीं है। आगे इस वीडियो में हम ये भी समझेंगे कि पल्स रेट हमारा नॉर्मल कितना होना चाहिए, अगर ये बढ़ता है तो हमें क्या करना चाहिए, या फिर जो पल्स रेट का जो नॉर्मल वैल्यू है वो हमें कैसे समझना चाहिए। अब हम समझ लेते हैं पैथोलॉजिकल कारणों को। पैथोलॉजिकल कारण यानी कि हमारे शरीर में एक प्रकार की बीमारी है जो अन्य अन्य अंगों में हो सकती है, अन्य ऑर्गन्स में पाई जा सकती है, या फिर अलग-अलग बीमारियों में भी ये पल्स रेट हमारी बढ़ सकती है, जैसे कि एनीमिया। एनीमिया यानी कि हमारे शरीर में अगर खून की कमी हो जाए तो पल्स रेट हमें थोड़ी सी बढ़ी हुई देखने को मिल सकती है, या फिर किसी को फीवर हो जाए जिसे हम पायरेक्सिया बोलते हैं कि किसी को बहुत ज़्यादा तेज फीवर हो जाए या फिर बुखार अगर किसी को 100 डिग्री 100 से ऊपर 101 है, 102, 103 डिग्री आ रहा है तो उस मरीज को पल्स रेट जो उसकी होती है वो बढ़ी हुई देखने को मिल सकती है। हमेशा याद रखिए टेम्परेचर जो हमारा होता है वो 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट तक हम नॉर्मल मानते हैं, यानी कि 100.4 तक हम इसे नॉर्मल मानते हैं, तो इसमें हमें घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो पल्स रेट होता है तो पल्स फीवर आने पर हमारा पल्स रेट होता है वो बढ़ सकता है। इसके अलावा किसी को थायरोटॉक्सिकोसिस हो, यानी कि थायराइड की बीमारी, जिसमें जो सेल्स होते हैं, जो आ, उसके अंदर के जो सेल्स होते हैं वो डैमेज होने लगते हैं, अंदर के सेल्स होते हैं खराब होने लगते हैं, तो उसे हम थायरोटॉक्सिकोसिस के नाम से जानते हैं, जिसमें अलग अलग स्टेजेस होती हैं, अलग अलग सेल्स खराब होने के या अलग अलग बीमारियों में भी उसके देखने को मिल सकता है। तो थायरोटॉक्सिकोसिस में भी पल्स रेट हमारी बढ़ी हुई देखने को मिल सकती है। इसके अलावा कुछ ऐसी दवाइयां जिसमें जिसका सेवन करने से आपकी जो हार्ट रेट होती है, जो पल्स रेट होती है वो बढ़ सकती है। जैसे कि अगर किसी मरीज को बीटा एगोनिस्ट चल रही है, सल्ब्यूटामॉल प्रकार की दवाइयां हैं, या फिर कैफीन कोई मरीज ले रहा है, या फिर निकोटिन कोई मरीज ले रहा है, या फिर थायरोक्सिन दवाई चल रही है, या फिर किसी को एट्रोपिन दवाई चल रही है, तो इस प्रकार की अगर किसी को दवाइयां चल रही हैं तो ऐसी कंडीशन में भी मरीज का जो पल्स रेट होता है वो बढ़ सकता है। अगर इसके अलावा कुछ अन्य बीमारियों के बारे में समझें, जैसे कि कार्डियक फेलुअर, अगर किसी को हार्ट फेल हो जाता है तो उसमें भी ये दिक्कतें आ सकती हैं। इसके अलावा कई ऐसे मरीज होते हैं जिनको हाइपोटेंशन हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में यानी हाइपोटेंशन में भी उसका पल्स रेट बढ़ सकता है। अगर किसी को हाइपोवॉल्यूमिया हो जाए, यानी कि बहुत ज़्यादा किसी का ब्लड निकल जाए या फिर किसी को बहुत तेज़ दस्त लग जाए, तो उसमें क्या होगा, हमारे शरीर में वॉल्यूम कम हो जाता है ब्लड का या फिर वाटर का, तो ऐसी कंडीशन में भी उसका पल्स रेट बढ़ा हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये है कुछ कारण जिसकी वजह से हमारा पल्स रेट जो होता है बढ़ सकता है। अब हम समझते हैं कि हमारा पल्स रेट जो होता है नॉर्मल कितना होना चाहिए। नॉर्मल पल्स रेट हमारा 60 से लेकर के 100 होता है, यानी कि 60 एक मिनट में। और अगर हाई की बात करें तो अगर ये 100 से हाई जाता है तो इसे हम हाई की कैटेगरी में रखते हैं, यानी कि 60 से लेकर के 100 के बीच में अगर हमारा पल्स एक मिनट में आता है तो ये नॉर्मल होता है, इसे हम नॉर्मल के कैटेगरी में रखते हैं। आपको किसी भी प्रकार से घबराने की जरूरत नहीं है। अगर 100 से ऊपर जाता है तो इसे हम कहते हैं टैकीकार्डिया, और अगर 60 से नीचे आता है तो इसे हम कहते हैं ब्रेडिकार्डिया, राइट। तो आज के इस वीडियो में हमने समझा पल्स रेट बढ़ने के क्या-क्या कारण हैं, पल्स रेट कितना होना चाहिए और पल्स रेट होता क्या है।
ठीक है, सो उम्मीद करता हूं कि आज का इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीखे होंगे। ये वीडियो आप सभी के लिए नॉलेजेबल, इन्फॉर्मेटिव होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें, कुछ पूछना चाहे तो कमेंट करें। मैं फिर मिलता हूं इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।